हेलो गाइस, हमने पिछले वीडियो लेक्चर में टेंस के तीनों पार्ट के कंटिन्यूस पढ़े थे और आज हम तीनों के परफेक्ट पढ़ेंगे, जैसे प्रेजेंट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट और फ्यूचर परफेक्ट। तो देखिए परफेक्ट में होता क्या है, जिसमें कार्य हो चुका हो। तो ये मैंने आपको पहले ही बताया है कि परफेक्ट में हम क्या करते हैं, जिसमें कार्य हो चुका हो या चुका हो, चुकी हो या चुके हो, तो ये हमारे परफेक्ट में होते हैं, जो काम कंप्लीट हो चुका हो। तो हम पहले देखेंगे प्रेजेंट परफेक्ट। तो देखिए इसमें कार्य हो चुका है, जो प्रेजेंट परफेक्ट होगा इसमें कार्य हो चुका है प्रेजेंट में। तो हम पहले रूल देखेंगे, रूल से हम बेटर समझेंगे। पहला रूल होता है हमारा एक वचन के साथ हैज और बहुवचन के साथ हम हैव का प्रयोग करते हैं हेल्पिंग वर्ब के रूप में। एक वचन होगा तो हैज लगाएंगे और बहुवचन होगा तो हैव लगाएंगे। और दूसरा रूल देखिए, इसमें वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। जो भी हमारे तीनों परफेक्ट होंगे उनमें हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएंगे। और नेक्स्ट देखिए, नेगेटिव में हैज और have, has और हैव के बाद हम नोट लग, लगाते हैं। और नेक्स्ट देखिए, इंट्रोगेटिव में हैज have subject से पहले लगते हैं। जो भी हमारे दोनों हेल्पिंग वर्ब होंगे इनसे ये हमारी सब्जेक्ट से पहले लगेंगी। तो पहले हम एग्जाम्पल्स देखते हैं, एग्जाम्पल से आप बेटर समझेंगे। पहला एग्जाम्पल होता है हमारा, राहुल आम खा चुका है। तो देखिए Rahul has eaten the mango. तो देखिए इसमें सिंगुलर है, हमारा जो सब्जेक्ट है ये सिंगुलर है, तो इसलिए इसमें हमने हेल्पिंग वर्ब के रूप में हैज का प्रयोग किया है। और हमारी जो वर्ब है ये वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है इटन। इसकी फर्स्ट फॉर्म होती है एट और सेकंड फॉर्म होती है एट और थर्ड फॉर्म होती है इटन। नेक्स्ट देखिए नेगेटिव, राहुल आम नहीं खा चुका है। तो देखिए Rahul has not eaten the mango. तो देखिए इसमें हेल्पिंग वर्ब के बाद नोट का प्रयोग हुआ है और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है। और नेक्स्ट देखिए इंट्रोगेटिव, क्या राहुल आम खा चुका है, क्वेश्चन मार्क। तो देखिए has Rahul eaten the mango. तो देखिए इसमें हमारी हेल्पिंग वर्ब हैज ये शुरू में ही आ गई है, क्योंकि सब्जेक्ट से पहले हम हेल्पिंग वर्ब हैज या हैव का प्रयोग करते हैं। और नेक्स्ट देखिए पास्ट परफेक्ट। तो देखिए इसमें कार्य हो चुका था बीते हुए कल में, तो पास्ट है तो बीते हुए कल में ही होगा, इसमें कार्य हो चुका था। तो रूल देख लेते हैं। पहला रूल होता है हमारा, इसमें हेल्पिंग वर्ब के रूप में हेड का प्रयोग करते हैं, सिंगुलर हो या प्लूरल। इसमें आपको टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि सिंगुलर हो या प्लूरल तो दोनों में हम हेड का ही प्रयोग करेंगे हेल्पिंग वर्ब के रूप में। और दूसरा एग्जाम्पल देखिए, वर्ब की थर्ड फॉर्म, मतलब इसमें हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं, तीनों ही परफेक्ट में हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। और नेक्स्ट देखिए नेगेटिव में हेड के बाद नोट लगेगा। और चौथा है हमारा इंट्रोगेटिव में हेड सब्जेक्ट से पहले लगेगा, जो भी हमारा सब्जेक्ट होगा उससे पहले हम हेड का प्रयोग करेंगे इंट्रोगेटिव में। तो एग्जाम्पल्स लेते हैं। मैं आम खा चुका था, मैं आम खा चुका था, तो I had eaten the mango. तो देखिए इसमें हेड का प्रयोग हुआ है और इसमें वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है।
और नेक्स्ट देखिए, मैं आम नहीं खा चुका था। तो देखिए I had not eaten the mango. तो देखिए, इसमें हैड के बाद नोट लगा है, हमारी हेल्पिंग वर्ब के बाद नोट लगा है और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है। और नेक्स्ट देखिए, क्या मैं आम खा खा चुका था? क्या मैं आम खा चुका था? तो देखिए क्वेश्चन मार्क और इसमें had I eaten the mango. तो देखिए इसमें हमारी हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट से पहले लगी है और वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग हुआ है। और नेक्स्ट देखिए फ्यूचर परफेक्ट, इसमें कार्य हो चुका होगा, फ्यूचर में हो चुका होगा। तो देखिए इसमें भी सेम रूल फॉलो होंगे, लेकिन इसमें हेल्पिंग वर्ब आई और वी के साथ सेल have और बाकी सभी के साथ will have का प्रयोग होगा। तो एग्जाम्पल्स लेते हैं, राहुल आम खा चुका होगा, Rahul will have eaten the mango. तो देखिए इसमें will have लगा है क्योंकि राहुल राहुल ना तो आई है ना और वी है, तो आई और वी के साथ सेल have और बाकी सभी के साथ हम will have का प्रयोग करेंगे। ना इसमें कोई सिंगुलर होगा ना कोई प्लूरल होगा। नेक्स्ट देखिए, राहुल आम नहीं खा चुका होगा, तो ये हमारा नेगेटिव है, Rahul will not have eaten the mango. तो इसमें देखिए इसमें हैव से पहले नोट लगेगा और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है will have, क्योंकि राहुल जो है ना आई है ना वी है। नेक्स्ट देखिए इंट्रोगेटिव, क्या राहुल आम खा चुका होगा? Question mark. Will Rahul have eaten the mango. तो देखिए इसमें हैव राहुल के बाद लगा है, सब्जेक्ट के बाद, और इसमें सब्जेक्ट से पहले will helping verb लगा है और वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग हुआ है। और देखिए आज हमने तीनों परफेक्ट पढ़ लिए हैं, प्रेजेंट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट और फ्यूचर परफेक्ट। और नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे present perfect continuous, past perfect continuous, future perfect continuous. तो तीनों हम तीनों को परफेक्ट कंटिन्यूअस पढ़ेंगे, तीनों के परफेक्ट कंटिन्यूअस पढ़ेंगे। आशा करता हूँ आपको तीनों परफेक्ट, ये तीनों परफेक्ट के जो एग्जाम्पल्स हैं और रूल हैं ये आपको समझ में आए होंगे। तो आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे तो उतने ही बेटर तरीके से आप समझेंगे, तो आप प्रैक्टिस कीजिए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए विदा लूँगा।